पावद्बारब से एस वावरजां या प्विएट क्यों अ the ए प्विएशह क्यों और किस copy बैस कि सुझ gece हमने वर्ड को पड़ा ऐस फिए वर्ड क्या है तो एक डॉक्मिन्ट फाइल तयार करने के लिए उप्योंट एक अप्लिकेशन जहां पर हम लेटर अप्लिकेशन बुकलेट थेकर पेंप्लेट ब्रॉजर यह सब वेल डिजाइन कर सकते हैं जब हम एक्सल में जाते हैं तो एक्सल में हमें डेटाबेस जैसा कंसेप्ट बगता है कांटिंग जैसा कंसेप्ट बगता है एकलोजिकली कंसेप्ट के साथ में डेटा को इस्तों करने की फैसरेटिव समझती है जबने बखुबी एडवांस एक्सल की तरफ पर पढ़ा समझा उसी प्रकार कही न पहले एक ओपिस में अपना ओपिस का या जो भी शौप है या जो आक। मार्गेटिंग न भी करें तो कहीं माशस की अईडियाज को वो अपने employee के साथ में अपने officers के साथ में शेयर करने की भी आउश्यक्ता लगती है तो उन तमाम जगे जहां पर हमें कोई presentation देना हो कोई data perspective करना हो वहां पर powerpoint के आउश्यक्ता लगती है अब जब हम no सीखिये रहते हैं इसमें तो हमारा presentation एक रफ पैज जैसा होता है कई कंपनियों के जब presentation होते तो उन्हें देखें कि वह presentation तो त्यार कर लेते हैं लेकिन कहिना कई टीपट आपी वाला काम कुछता है जिसमें वन बाइवन स्लाइड आ रही है बस लेकिन उसमें data content पर focus नहीं किया वहां कि पर कम नहीं किया गया तो presentation में हमें सीखना है उसके animations उनकी डिजैनिंग यहां पर logically कम डेटा काम करेगा यहां पर designing ज्यादा काम करता है एक्सल में logically हमें माइन को प्रिपार करके फिर काम करना होता है कि हम कैसे logic लगा दे और कैसे डेटा को लेकिन जब हम पावरपेंट में आते हैं presentation application में आते हैं तो हमें डिजैनिंग में पर जाबा फोकॉस करना होता है कि कैसे एक वेल presentation हम तयार करें जो हमारे सभी audience को अच्छा लगे जो भी आप में दर सब देख रहे हैं तो भी समझ रहे हैं उनको समझ में भी इसली तोर पर वो आ जाए तो वहाँ पर हमें presentation पर फोकॉस करना होता है तो एक वेल presentation के लिए आपको content की भी आउश्यक्तर रगेगी और उसके लिए आप माइन को भी प्रिपेर करना पड़ेगा कि किस परकार से हम content रखें जितने आप नए thought के साथ उसके काम करेंगे उतना यह बैद ज्यादा duration का हम जब हम word और excel को पढ़के आते हैं तो हम कहीं है कि दो दिन में powerpoint पिल्कुल सीख सकते हैं इसमें कर दो बस सर्थ होती है कि आपका content और आपकी रूची जितनी है दो दिन में इसे नहीं सिखा जाता लेकिन हमें जो उसके methods है जो कार्यकदती है वो हमें आ जाता है फिर हमें क तो powerpoint भी office पे किसका ही भाग है तो powerpoint को open करने के लिए आप office के अंत्रगत जाईए और office के अंत्रगत आपको यहां पर powerpoint application मिल जाएगा यह powerpoint जो भी version आपके system में शालो जैसा हमें word में कुछ template बने बनाए मिलते है एक्सल में भी हमें कुछ बनी बनाए excel seat मिलती है उसी प्रकार powerpoint में भी हमें कुछ presentation प्रेजनिंग लिएउट्स है वह यहां पर मिलते हैं यह इनकी थिम्स है ठीक है तो इन थिम्स में भी हम ले सकते और भी नेट्स यहां पर डाउनलोड कर सकते हैं जैसे फर्स्ट में यहां प्रेजन्टेशन थिम्स दे रखी है यह कई प्रकार की थिम्स यहां पर आ जाई और इनमें कोई भी आप थिम्स जब स्लैक करते हैं लें क्रियेट करना होगा यह तो अब यहां पर इनकी हम बात करें तो यहां इसमें इनिमेशन नहीं होंगे यह की बद एक स्लाइड यहां पर आ रही है और डेटा कंटेंड यहां तो हम अपने बिजनेस का या हमारा जो भी डेटा कंटेंड होता उसका वेल प्रेजनेशन यहां पर कर सकते क्योंकि सारी चीजें हमें याद रहे पाना और step by step रहे पाना पहेना के बहुत कठीन होता है तो प्रेजनेशन हमारी अपने बात को रखने के लिए एक सहारा भी होता है कि हमें किन पॉइंट को फोकॉस करना है और किसके बाद करना है तो वो पॉइंट हम इसमें स् अब हम बनाने की बात करते हैं तो इसके लिए न्यू में जाना है और यहां पर ब्लैंक प्रेंटेशन आपको मिलेगा यह हमने ब्लैंक प्रेंटेशन लिया तो जब वर्ड की बात कर रहे होते हैं तो वहां पर हमें एक डॉक्यमेंट फाइल मिलती है जब हम एक्सल में बात कर रहे हैं तो एक्सल बूक मिलती है यहां पर जब हम पावर्पाइंट में कोई फाइल खोलते हैं तो जो फाइल खुल रही है उसके पेज खुल रहा है इसको हम स्लाइड बोलेंगे ऐसे यहसा है उसको पेज ना बोलकर कह स्लाइड क्योंकि एक हमसिन एक स्लाइड् सॉपर यहां देले हैं किसे लेंकि यहां करते हैं जो वहां किलाल के लिए तो हम अपने प्रेजंटेशन में कर Mizraim हौ कर देते यहां पर रखा अब next slide तो next slide के लिए यहाँ पर new slide का option है ठीक है उसका design layout भी दे रखा कि किस प्रकार के आपको slide लेना है या तो आप यहाँ से यहाँ पर आते जाई हमें कितने इस लाइड का प्रेजनेटिशन बनाना है पहले ही ले सकते हैं या डिजाइनिंग करने के बात भी यहाँ पर इसको असाइन कर सकते हैं अब इसके menu system की यदि हम बात करें powerpoint में तो home tape आप देख पार है cut copy paste format pointer और formatting layout यह नहीं पूरा as it is वही MS word तो हमें इसको पढ़ने के आउशकता नहीं है हर एक options को हमने MS word में सीखा है समझा है ठीक है अब यहाँ पर जो different है वो हम लेकर के चलेंगे अगला आता है insert तो insert भी पूरा हुग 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 वही है जो हमारा word में था उसमें भी हमारे table थे ए पिक्चर वगेरा photograph आटो शेफ वेल डिजाइनिंग जैसा आपने वर्ड भी किया वैसे ही तमाम डिजाइनिंग यहाँ पर भी आप कर सकते हैं we gave some boys वीडियो और आडियो वीडियो और आडियो का वज़ेसे हमें इसमें यूज करेंगे जब हुम्हें प्रेस्टयशन के दोरान कोई music उसमें सहिए तो फिर हम audio या वीडियो आपको presentation देना हängt तो आप ले सकते हैं ठीक है यह आडियो option पर आप जाएंगे और जहां पर भी आपके पास audio में अभी साइद हमारे पास audio होना बहुत मुश्किल है एक है साइद तो यह हम insert कर लेते हैं में और यह प्ले भी हो जाएगा अब मुजिक यह भी तो हमारे पास प्लाल कमी है तो फिर डाउनलोड करेंगे और आज इस कॉम देखेंगे तो यहां पर न्युव आप्सन है आज़ियो और वीडियो का insert में डिजैनिंग में भी लगभग्ले वही है लेकिन यहां पर कुछ डिफ्रेंट है और वह यहांद देखिए जो धीटिम्स है यहीरा मेरे प्रेजेंटेशं पो डिफेंट करेंगे नहीं तो यहां पर प्रकार की देखिए से हैं इनमें जो भी आप त्रिम अपने प्रूजन के अधार को लेना चाहते हैं वो आप स्लाइक करिए जैसे आप। आप करेंगे तो आपके प्रूजन प्रूजन के लिया है वो सभी या उपर लागू हो जाएगा यह सबसे पहला हमारा वेलकम है और यह वेलकम इस प्रकार से डिजाइन करके आ गया है इसी थीम में यही है लेकिन हमें color different रखना है तो यहाँ पर color आपको powerpoint देता है कि आप इस color में रख सकते हैं यह कई color options यहाँ पर है इसके लबाब more में आप चले जाएए यहाँ पर color में जाएए तो यह multi color का यह combination दिया है यह font background और टाइटल इन सब के अगने डिजाइन किया गया है इनि जिसके उपर जो जचना चाहिए जो color combination होना चाहिए वो बाइडिफाल्ट यहाँ पर सेट करके दे दिया गया है जैसे yellow green के साथ में combination कैसा होगा तो यह देखिए yellow green का combination यहाँ पर बना कि दे दिया गया है ठीक है तो हर slide के साथ में यहाँ color combination दिया गया है इसमें भी जैसे हमें color दूसरा कोई चाहिए तो यह color आप यहाँ से select कर सकते है dark color combination चाहिए दिजैनिंग वही है color combination यहाँ पर dark हो गया multi color में हम जाएंगे और यहां से जो भी color आपको suitable लगता है वो color आप select कर सकते हैं बेग्राउंड की styles भी है कि color आप वही चाहते हैं बेग्राउंड देखिए color वही होगे लेगे बेग्राउंड आप चेंज हुआ है color slide का जो है वही है तो यहाँ पर इस प्रकार की combination दिया ग कि इतना तो आप ले ही सकते हैं इसके अलावा आप new themes को download भी इसमें कर पाई है कि यह यह आपके पास कोई download है तो वह वहां से आप ले सकते हैं फिलाल हमारे पास साहिद कोई सीटीम इसमें डाउनलोड नहीं है है कि चले तो हम कुछ तीम नेट से download है कि देखते हैं अब कुछ थीम नेट से download है कि देखते हैं कि हुआ है कि ऊचछे टीब देखते हैं झाल झाल यहां तो नहीं दे रहा है पीपीटी में भी यह ओप्शन एक अविलेबल होता है कि आप थीम को डाउनलूड कर सकते हैं इसके लिए आपको न्यू में जाना पड़ेगा तो यह यहां पर थीम से हैं जो वहां शो नहीं हो रही थी वो थीम यहां पर मिलते हैं और कई थीम से यहां पर अविलेबल हैं कि अधिए कि जैसा थीम में दिखा रहा था वैसा नहीं निकलाई अधियान तो इस प्रकार की दिखा रहा है है कि अधिए है कि अधिए कि अधिए है कि अधिए इस पर मोडर्न जी और से मिली जाए अब यहां पर थीम हमें यहीं चाहिए हैं और कंटेंड डेटा अपना चाहिए तो इसके उपर हम अपना डेटा डालते जायें है जब तक आप इनको सबको सेट नहीं करें तब तक आपका प्रिपीटी ठीक नहीं लगेगा तो कोसिस करें कि फोन्त भी इस प्रकार की डिजाइनिंग लियाउट में हो कि आपका जो प्रिपीटी है वो रोजचक दीखें कई मामले ऐसे होते हैं कि हमने एनिमेशन अच्छे ड कोई डेटा कंटेंट जैसी नेटवर्क वगेरा इस प्रकार से हमें हटाना है तो इसको आप हटा सकते हैं पूरे को डिलेट कर सकते हैं है ना और चाहते है कि नहीं हम इसी में इमेश को अधा दे तो आप इमेश को लिंक है उसमें कि इसमें साइद गूरूप के में इसमें गृूप हो सकता है है हूं कि कि अपना इमेश रखे तो दूसरा डाउनलोड कर ले सकते हैं इस फ्रकार के इमेज जो pretty fine है कहिना के उन्हों ना color combination के इसाब से सब कुछ set किया हुआ है तो वो ठीक लगेगा अब यहाँ पर डाल सकते हैं हम अब असल में यह image के पीछे हैं तो हम इसको cut करके और इस image के उपर paste कर देंगे यह शो होने लगी जाएगा इसमें भी titles है हम इस title को अब देखिए कि कभी कभी इस्तिति यह बन सकती है कि आपका जो content है वो इतना highlight नहीं हो पार है क्योंकि background में भी यहां पर हमारा जो color है वह white है और यह भी वाइट है यदि हम इसको डार करते हैं तो पूरा बेग्राउंड डार करें लेकिन कुछ अब यह अभी भी इतना अच्छे सा highlight नहीं हो रहा है तो अब हमें ध्यान देना है या focus करना है इस data content के उपर इस पर डबल क्लिक करना है format में जाना है और एक तो हम इसकी outline set कर देते हैं तेक है outline का set हो गया लेकिन size कम है तो हम outline का size है वो थड़ा सा बढ़ा देते हैं हैं कि बाउजुद भी outline का जो color है वो background का color दोनों का dark है तो हम outline का color भी यहां पर change करके देख लेते हैं यह हमने outline का color red लेकिन red color भी इसमें है तो इसमें जो color नहीं है एक तो वो हम set कर सकते हैं दोसरा हम चाहते कि नहीं यहीं रहे तो एक और option हमारे पास है वो है glow हम glow में ज ग्लो में हम कोई भी color इसमें डाल दें जैसे अपने yellow ही डाल दिया या फिर यहीं पर आप glow में more setting glow options को क्लिक करिए यहां से क्या होगा कि आप glow का size वगरा भी बढ़ा पाएंगे और जो transparency है उसको आप कम कर दीजिए जब transparency को कम करेंगे तो यह color बीच में यानि इन दोनों क बीच में एक color तीसरा ही यहां पर आ जाएगा और यह highlight कर रहा है यानि उसके टेक्स्ट के background में आपको लगेगा जिससे क्या होगा कि text अब सीधे सीधे पढ़ने में आ रहा है ठीक है अब हम चाहें तो जैसे एकेडमी का जो हमने color set कर रहा था वैडि फॉल्डर जुसको हम इसको बॉल्डर करते हैं और यह है black उतना स्लैक करेंगे और इसका ब्लेक कर देते हैं लेकिन जब हमने ब्लेक किया तो पहले highlight होड़ा था अब नहीं हो रहा है तो हमारे पास option है कि हम इसको पूरे को select करें और इसका जो outline color है वह white कर देते हैं देखिए अब highlight हो और इसी के साथ में थोड़ा सा साइज भी हम यहां पर बढ़ा देते हैं कि कुछ ज्यादा साइज हुगया है कि कम करना चाहिए इपना ठीक है अब देखिए उसी बेग्राउंड में हमने शुब मेकेट में को highlight कर दिया है ठीक है तो color combination पर भी हमें थोड़ा ज्यान देना है अब हम इसी टेक्स्ट का duplicate बना लते है तो इसके लिए इसकी border पर आपको क्लिक करना है देखिए अब border उसका आ रहा तो इस टेक्स्ट का border थोड़ा डार को होने करन यह एक का और इस टेक्स्ट को हम chain कर लेते हैं अब कि अब कर दिया है यह हम डाल देते हैं DC अब को मा इस यह बर्बर में इस लेक्षर बर्बर्ट मैं इस लेक्षर कि सेव कर लेते हैं इसको कि इसकी इसकी स्टोरी भी बहुत जादा बड़ी वे को प्लिक करके और इसकी स्टोरी को भी हम थोड़ा छोटा कर लेके एक और बैग्ग्राउंड में इसलिए परेशान कर रहा है यह कर सर को हम चलिए इस्टोरी में ही इस्टोरी का क्रेट कर लेके इसको स्लैक करना है आपको कंट्रोल एक्सेस से कट करना और कई भी बाहर क्लिक करके और इसको पेस्ट कर देना तो इस डेटा की अपनी स्टोरी बन जाई तो इसको आपको थोड़ा स्लैक करना और मैनेज करना सामग जाई अभी भी यहां मल्टी स्टोरी है इसमें क्योंकि हमने रेडिमेट इमेज लिया है ना इसलिए यह सब आ रहा है अभी भी स्लैक नहीं होने देना इसका कलर हम जैन कर देदें कॉर्मेट में जाना और टेक्स कलर कोई भी डिफ्रेंट कलर रख सकते हैं इसी का डूप्लिकेट हम बनाएंगे डूप्लिकेट बनाने के लिए इस्टोरी सेलेक्ट होना जरूदी है और इस्टोरी में इस्टोरी बैठके वीज़ें अब दूप्लिकेट बना सकते हैं अब इसमें जो इसका ग्लो है वो हम प्रड़ा कम कर देंगे एक तो कलर डिफ्रेट कर देंगे इसका भी स्टोरी भूच एक्स्था जा रहा है उसको भी कट कर लेते हैं और यह जो स्टोरी है यह डिलीट कर देंगे और उसको पेस्ट कर देंगे अब हम इसका साइज बढ़ा सकते हैं लेकिन इस्टोरी वो जो इस्टोरी था जिस पर डेटा टेक्स था वो बाइडिफाल्ट कैपिटल लेटर्स नहीं कि रेडिमेट से तो अच्छा है कि हम नया बनाते हैं इस्टोरी बहुत बहुत बढ़ी पढ़ी बीज़ें कि इस्टोरी निए खुद की इनको इस्टोरी बोलेंगा एक डेटा टेक्स जो ले रहे न वह स्टोरी है यह सेलेक्ट होने में प्रॉब्लम देता है अब हमें कापिटल में करना होगा इसको अब है कि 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 अब जैसे हमने इमेज को अठाया अब मैं इस्टोरी में सेलेक्शन में दिख करने ज़रा हुआ है यहां पर वी साइध हो सकता है कि यह मिक्सर अब एक शेप ले लेते हैं अब इसमें भी इडिट पॉइंट ऑप्शन मिलेगा हमें इस इडिट पॉइंट से आप इसके डिजैनिंग लेवर को चैन कर सकते हैं कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि देखिए एक साइस्टोरी है इसमें डॉटेट वहीं बनाया बनाया ना डिजैनिंग इसलिए यह हमें अपने अप्शन्स को मैनेज करने में बड़ी प्रॉब्लम देता है हम सेलेक्ट कुछ और करने जाते हैं लेकिन यह सेलेक्ट होता है और यही कारण है कि अभी इडिट पॉइंट चला रहे हैं उन नहीं चल रहा है तो हम एक न्यू स्लाइट पर इसको डिजैन कर लेते के लिए कर लेते के लिए पहिंट यही। की अब भी चैन्ड यह रहा पाइड होगा रड जैसा इस मूप नहीं चल रहा है कि है कि अब आपके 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 अब चुक्त कि अज़शन करें अब लाइज है कि अब नहीं अच्छा से चेंज हो रहा है कि अब बैसा तो नहीं कि हमारा प्रेजेंटेशन के कारानी है जो बना बनाया है बना ब्लेंक पर करके देखते हैं इसको वह ही है वहाँ पर स्टोरी बनी पड़ी है तो वह हमारी डिजाइनिंग्स को शो नी होने दर है कि एडिट पॉइंट को कि यहां एडिट पॉइंट भूप भी चल रहा है कि ज्यादा चाहिए कि हम नए पी बनाएं कि फिलाल पर भूप में डाल देते हैं इसके उपर कि देखो अभी यहां पर साइज भी बढ़ाने में डिक्का दे रहा है ठीक है हमने कोई यादा नहीं लिखाया हम उपने डेटा को यहां से ले चलते और इसमें जो हमारी डिजाइनिंग है यहां सभी फिलाल कोई भी डिजाइन दे बात में हम उसको अन्य थिम में भी कनवर्ट कर सकते यह समचाहें डेटा कंटेंट बनाने के बाद क्योंकि उस वाले में जो रेडिमेट होगा उसमें जो आप एक्सर डिजाइनिंग प्रॉब्लम देगा क्योंकि वो डिजाइन को उन्हों कर रहा है बस आपको पर्मिशन देता है वो टेक्स्ट की मतलब पर्मिशन सारी देती लेकिन वो स्लैक करने में क्योंकि अल्रणी पहले से एक स्टोरी एक औबजेक्ट होगा बैठा बान तो हम अभी फिलाल कोई भी इसमें भी आप जो पहले के टेक्स से यह बैस रहें इनको फटा देना ज्यादा ठीक रहेगा क्योंकि आपको स्लैक्ट करने में डेटा को यह अबजेक्ट आएंगे जैसे अब हम इसमें अपना यह डिजैनिंग रखना चाहते हैं इसको यह अबजेक्ट और इस अबजेक्ट में हम लेयर बनाना चाहते हैं तो बना पाएंगे इडिट पॉइंट से यह अब चेंज हो रहा है यहां पर यह अबजेक्ट आएंगे टॉँट आएंगे इसक्राप। कि इसको हम बैक में कर देंगे सेंड बैक कि यह लेयर पीछे चले जाए और आउटलाइन को बठा दीजिए जो आउटलाइन लिखा जा रही है नो आउटलाइन इसमें भी और इसको भी सेलेक करके नो आउटलाइन बाहर अभी ठोड़ देर मुझे ध्यानी था कि को न आए मैं देखा नहीं आपको ठीक है सेव करने के लिए वही है कंट्रोल एस वेलकम नमसी करते हैं इसको अब यदि हम इसी का डिजाइनिंग एक्सा लागू करना चाहते हैं तो इस पूरे स्लाइड को सेलेक्ट करके कंट्रोल डी करना तो पूरा सेम एस इस डुप्लिकट बन जाएगा तो हमें इसमें लेयर बनाने क्या आउग सकता नहीं बड़ेगी बस हमने यहां पर चेंज करना पर अब हम यहां पर जो भी इस सबसे पहले करना चाहते हैं तो यहां इस लाइड पर कोई कि इस सेकेंट तक कितने सेमेश्टर ने फोच चीजन नेक्स लाइड नंपीजी से करना जाते तो वहीं कंट्रोल डी से डुप्लिकेट बना देगा अभी हमने इस पर कोई एनिमेशन डिजाइनिंग नहीं डाला है वी सिंपल सा हमने डिजाइनिंग फॉर्वेट लागू क कि इसके रिजाइनिंग आप ही चाहते लेकिन जैसे कलर बहुत ज्यादा हालिट हो रहा है तो आप इसके डिजाइनिंग पैरड़ में जाकर कि और यहां कलर में जाकर कि अब जो भी कलर चाहते हैं वह कलर से लेका साथ है यह लाइं और है कि गहां दर्क के साथ में हो गया है जाना लाइप सारे पर है कि अब ज्यादा रिफेर्ण हो गया है कि यह भी चल जाएगा फियाल के लिए तो अभी तो आपको कम से कम इस डडेटा के उपर 8-10 बना करके लखना फिर हम इसके उपर देखा है तो अभी हमने देखा है थीम एंड कलर यदि आप इन से हटकरके पूरा इमेज या कोई लेना चाहते हैं तो आप बेग्राउंड कलर में चले जाएं यहां पर आपको solid fill तो मिली रहा है solid fill में यहां color combination दे रखा इस जो भी color आप लेंगे background का color वो set हो जाएगा ठीक है theme का color और background का color आप different अखना चाहते हैं तो theme तो यह हो गया इसके कर सकते तो यहाँ पर कलावा कलर यह मोर कलर भी यहां पर मोर कलर में जाकर जो खलर आप बनाना चाहते हैं इस्टेंडर या आजब तो यहां पर बना सकते हैं इसके अलावा है जिसमें आप मिक्सर त्यार कर सकते हैं अब जैसे आपको बेग्राउंड तिरंगे कलर पर चाहिए तो आप यहां से जो एडिट पॉइंट है इनको डिलीट कर दीजिए तीन पॉइंट आ गये हैं पहले का कलर आप क्या रखना करे चाहिए यहां से आप कलर सब्सक्राइब कर दीजिए और थर्ड का आप क्या चाहते हैं वह आप यहां से सब्सक्राइब कर दीजिए जितना बढ़ाएंगे उतना यहां पर कम हाईलाइट होगा इसे के साथ यहां पर प्रिक्चर एंड टेक्चर का उप्सन है तो टेक्चर में आप जाहिए इस पर तिक आप खोड़ा सबढ़ा कर देते हैं यह यहां पर यह सारे टेक्चर से जो भी टेक्चर आप लेंगे वह बेग्राउंड में फिर जाईए यह तर्क टेक्चर यानि हमारी थेम वही है लेकिन बेगराउंड यहां पर चेंज हो गया है तो कई इसके लावा image का option भि रहेगा यह यहाँ picture और all Poster दोनों इसी में हैं तो यहाँ option पीक्चर का और पिकचर आप ले सकते हैं पिक्चर उते न हुश में ऐन इसकर कि फिक्चर के में तो ने टेंड़ करके एब ऐसेının फिर्ट अप्रियार गर्वाश्ट